हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, इन्टीग्रेटेड फिजिक स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेडी प्लस टू सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करी सारची एवे मूँ प्लस ट्री सीवी सीएस ऑनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करी वी जोदी भल लेगला है ताहले लाइक कर दबो एवां सब्सक्राइब कर दबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड करी वी तारा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल डाउनलोड मुद्यो करी परिवा पीडियोपको लास्ट रे एठी जो मुरो चैनल नेम मची याको क्लिक करी तमें एठी प्ले लिस्ट को जाई मूँ प्रती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस हो जाई की रोखेती भी तमें सर्च करी परिवा ओके थैंक्य हेलो स्टूडेंस आजरो टोपिक रामें देखिवा दो नेचर ओप फिशन फ्रेग्मेंट्स तदखो न्यूकलियर फिशन रे जयते वड़े गूटे हेबी एलिमेंट लाइक यूर यूरानियम येटा जयते वड़े फिशन प्रोसेस को जाऊची ताहले दुईटा फिशन नेचर अगरांगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगरेंगर तारण न्याती भाबरेट डिफरेंट रही थाए भेलू हैला उब्णल रा भाड्य 2021 सब्वाचेए तमर्व लाइट और और इप्रंट में प्राइबयार होंद इनल्वेटर फ्रेंच फ्रेयपर होगें पितएवा पर्म्न नियोटरनReally राग्मेंट देखिवा लाइटर फ्रेग्मेंट कु ताहले यारो मास नमबर्टा स्प्रेट करिवा अप्टु 85 to 105 आव यतिरे ब्रोड पिक्ट आस्टिवा जत्रोले मास नमबर 96 ही जाओची यारो मास नमबर स्प्रेट करूची के ते 130 रूव यारो मास नमबर स्प्रेट करूची के ते 130 रूव 150 जाए ओके तो आमें देखिला यही जो फिशन प्रोसेस टाँ होची गोटे एस्यमेट्रिक पोसेस एबाग यारो जो प्रोबाबेलिटी जदि आमें कहिए बागें स्प्रेट्रिक फिशन जदि एक्चुली आमें तार प्रोबाबिलेटी को काल्कुलेट करीबा विद इक्वेल मास नमबर यह बोहुत कम ओके तो एबे जदि आमें एक्साइटेशन एनर्जी जो कमपाउंड नुकलियस रो विच अंडर्गोज फिशन तक्कु जदि इनक्रीज करीबा केमती इनक्रीज करीबा यह बाए हायर न्यूट्रोण एनर्जी ताहले गणा होब सिमेट्रिक फिशन बिकाम्स प्रभाबल ताहले सिमेट्रिक फिशन रो चांस टिके बढ़ी जिवा एन्ड सिमेट्रिक फिशन इज अल्सो मोर प्रभाबल वेन दफिशन इज इन्दूस बाए पाटिकिल्स अधर देन नुट्रोंस नुट्रों छोड़ा आउ जदि उपायर तमें फिशन जदि कोर्च ताहले सिमेट्रिक फिशन रो तमारो चांस बाप्रभाबलिटी बढ़ी जिवा ओके तो गुट्टे जिन्सो मार्क करो एठी जवू कर्ब्टा में दखुत ला एठी गुट्टे ओची तमारो सेंट्राल मिनिमा दिस वन इला तो एई सेंट्राल मिनिमा रे आमें जदि को रोईला है तो आमें देखको चुँ जी सिमेट्रिक फिशन बा सिमेट्रिक हे बार चान्स टा केते बले रहुची जेते बले आमें काल्कुलेट को चुँ एबाउड दा सेंट्राल मिनिमम सिंस फोर एबरी हेबी फ्रेग्मेंट यारीज एक कोर्स्पोंदिंग लाइट फ् चुँ ओके सो बेजो एक्चुली हो ची तार रिजन कोनो ही परे रिजन फर एक्चुली फ्रेग्मेंट्री इन दा फिशन फ्रेग्मेंट मास्टिस्रिबूइशन इज नौट एक्चुली फुली अंडस्टूड पूरा भलभावरे भी बुझा पड़ी नाही है और इट सी फ्रेग्मेंट आ नूट्रों संख्यारे बेसी थिवा रिली नूट्रों रिज है थिवा धन देन तू फिशन फ्रेग्मेंट सपोज बेरियम आव क्रिप्टन है ला जोटकी उरनियम रो फिशन रूबारले दे हाव नूट्रों एसस एबंग तार वेलू तमरा एन न मानस जड़ उची इकल तू ए मानस तू जड़ केते आसीला 29 एन 20 रेस्पेक्टेवली तो दनेचुरल बेरियम आव क्रिप्टन तार एक्चुली साथ आव छोथ है स्टेबूल आइसोटोपर तो एठी आमें जोदी हेबियेस्ट बेरियम कुनो उच्व जो तिरेकी 26 आस्ची आ अधर वर्ड्स आमें कॉनो देखिला जे एई जो दूइटा फीजन फ्रेग्मेंट आसीला देएवे निूट्रोन एसेस वुचि इच कॉंसीडरेबली ग्रेटर देन द नीड़ेड वन विच इज रिक्वार फोर देयार स्टेबिलीटी ताले एटाब स्टेबिलीटी भी एत्ते वेसी रहू नाही जेतु बहुत संख्यारे एथिरे निूट्रोन एची तो फर देन निूट्रियार स्टेबिलीटी कॉंडिशन एगेंस्ट द डिके आमें कॉन करिवा जे एई जो निूखली उड़ा आसीला जेतु एड़ा स्टेबूल नूँ अंती दे मस्ट बिटा माइनस पाटिकल एथिरे एक्टिव थीवो और दीज बिटा माइनस एक्टिविटीज अब एबोग टू फिशन फ्राग्मेंट्स केन बी रिप्रेजेंटेड बाय दा फूलोइंग बिटा चेन्स तो देखो एई हिसा आबरे एठी दू इटा जाको फ्राग्मेंट बिटा चेन्दी आएची कुटे बेरियम रो गोटे क्रिप्टन रो बेरियम रो बिटा पाटिकल जोदी कुटे एलिमेंट रू बाहर उची माने घणा एथिरे तमरो एटा अठरो मिनिट हैला अठरो मिनिट ता परेट 3.7 आओर देन 33 डेज एमती करीकी तारो डिके होची हैला तो लास्ट कुए एई जागार पहुंचुची हैला उची इजा स्टेबल वन पी आर 141 जिमिलारली क्रिप्टन रो बंध्य एई बढ़े आशची हैला त्री सेकंद देन 80 सेकंद देन 2.7 आर्स 3.7 आर्स ZR92 उची इजा स्टेबल वन आईसोटोप एजा गार आशची आर्स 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 इतनियो ताले ये थिरे तमारा N-Z र संख्या आई जाओची 51 and 54. On the other hand, the sum of the neutron S-S for the heaviest stable isobar barium of krypton र जदिनोचु which are in the middle region of the periodic table, ताले यार अभेलू पाखा पाखी above 40. Thus, when a uranium nucleus undergoes fission, both the fission fragments generally contain many neutrons in excess of the numbers required for their stability. So, this makes them beta-minus active. ताले बिता-minus पाखिकल दूसे चेन आकारे डिके है है जिबा। Even if one of the fragments has a proper neutron S-S to make it stable, So, the other must have so great a neutron S-S that it will definitely be beta-minus active. Okay. अभे याई, fission fragments रो, energy distribution जदि आमे अधिया मेजर करिवा, ताले ठीक mass distribution रे जमती asymmetry आउसके ला. Similarly, kinetic energy distribution रे भी asymmetry आसिवा. दाखो, fission fragments रे याखी कैनेटिक energy मेजर करता चू हो। Using ionization chamber, विदि विद विग गौट में थीनफोल नहीं आजबा uranium थयूर थों रो. तापरे जो iron produce हो हो बायदा हो थौट व्रेग attracting tube two halves of the chamber and they are collected in the electrostatic field so it is generally assumed that the energy required to produce an ion pair in argon it's same for both fission fragments as well as for alpha particles they don't worry I may have a total energy cook why it is proportional to the total ionization current okay second thing I'm going to worry about to prompt neutrons baruchy taron mask who votes one of the master both negligible I'm a neglect color so neglect color mask who tab are going to worry about I'm a conservation of momentum use of the two fission fragments jaro ki mask who I'm supposed to go la m1 out m2 similarly velocity in color v1 out v2 thale m1 v1 equal to m2 v2 hella a bit more than a kinetic energy or ratio bar so e1 by e2 hey you can tell you how to cancel easy half m1 v1 square by half m2 v2 square about the half cancel easy so next come oh hello I'm a totally over turn to m1 v1 square by m2 v2 square koribar siti back on koribar now to lay out parade m1 m2 multiply koribar so a relation use kori ki ame cancel kore bava jato so square ton ku so result as m2 by m1 so it is thus possible to determine the total energy e1 plus e2 for each vision as also the ratio e1 by e2 and m1 by m2 now I would have instant note kori qe jaro qaj you tmTP distribution karibar so this is the region of mass distribution kori qo determine kora jake okay so e2 fishes fragments raw energy distribution in case of thermal neutron fission जोदि आमें यूरानियम 235 रो नेबा तहले दखो ग्राफीकली आमें एई बड़या फिगर पाइबा येठी दुईटा पीकाउस ची दुईटा ब्रोड पीकाउस ची गोटे हला 61.4 मेभी आ गोटे हला 93.1 मेभी तेवे गोटे इंट्रेस्टिंग इन सो एजो हायर एनरजी पीकला एटा हूँची कहा रो? लाइटर फ्रेग्मेंट रो एटा लाइटर फ्रेग्मेंट रो अवगं एजो लोएर एनरजी पीकला एटा ताहले हेभियर फ्रेग्मेंट रो So, ए जो lower energy peak को आउट टिके दखा mark करो, एटा टिके चोडा ओछी, broad ओछी, okay, so, एटा कम broad ओछी और narrow ओछी आमें गही पारिबा, such that, कहीं गेमती होछी? Such that, the areas under them, या तड़े थी बाजो area आटा आशी ला, areas under them will be equal when properly corrected for overlapping region, overlapping region रो correction भाई यारो area आटा समान रखी बाकू हाब, तानू करी एई बढ़या तमारो गोटे broad ओछी, गोटे narrow ओछी, okay, thank you.